Hey guys, welcome back to rocketrydreamers YouTube channel. दोस्तों, रिसेंटली यानी 17 फरवरी 2024 को शाम के पाँच बजकर पैंतीस मिनट पर भारतीय मानक समय के अनुसार हमने G S L V F fourteen मतलब INSAT three D S satellite का लॉन्च देखा था और उसका हमने सक्सेसफुल ऑर्बिट इंसर्शन भी देखा। और इसी चीज़ को आगे बढ़ाते हुए, इसी कार्य कौशल को आगे बढ़ाते हुए इसरो ने आज हमें और एक अपडेट दिया है। वो कुछ ही घंटे पहले आया है दोस्तों। INSAT three D S mission को लेकर और एक अपडेट आया है। इस अपडेट में इसरो ने ऐसे कहा है कि जो INSAT 3DS के लिक्विड एपोजी मोटर्स, जिसे लैम कहा जाता है, जो इस सैटेलाइट के लैम है, उसको हमने चार बार फायर किया, मतलब चार बार उसको बंद चालू किया और इस लिक्विड एपोजी मोटर को चालू बंद करने के बाद, इसको ऑपरेट करने के बाद अब हम जियोसिंक्रोनस ऑर्बिट में पहुंच चुके हैं। दरअसल इस ऑर्बिट में पहुंचने के बाद जो मेन जगह है जहां से ये अपने ऑपरेशन चालू करेगा, यानी इन ऑर्बिट टेस्टिंग या जिसे आईओटी भी कहा जाता है, वो उस लोकेशन पर 28 फरवरी 2024 तक आ जाएगा। तो ये पर्टिकुलरली हमें एक अपडेट मिला है इसरो से। इसरो ने ट्वीट करके कुछ ही घंटे पहले कहा है। दोस्तों, ये जो लिक्विड एपोजी मोटर्स है, ये लिक्विड एपोजी मोटर्स वही एपोजी मोटर्स है जिसको हमने चंद्रयान तीन, चंद्रयान एक, चंद्रयान दो, उसके साथ मंगलयान में भी हमने इसको इस्तेमाल किया था और इसरो के कई अन्य सैटेलाइट्स में भी इस लैब यानी लिक्विड एपोजी मोटर का उपयोग किया गया है। अगर हमें जियोसिंक्रोनस ऑर्बिट में जाना है तो कम पैसा इस्तेमाल करके हम वहाँ जा सकते हैं, ये इसरो ने इस पर्टिकुलरली ऑपरेशन के थ्रू दिखाया है अलग-अलग बार। दोस्तों, इस लिक्विड एपोजी मोटर को फायर करने के बाद हम धीरे-धीरे करके ऑर्बिट रेज करते हैं और फाइनली हम अपने इंटेंडेड ऑर्बिट में पहुंचते हैं। कुछ इस प्रकार इस मिशन में भी हुआ था, यानी G S L V F fourteen मतलब G S L V mark two जो रॉकेट है, उस रॉकेट ने इस सैटेलाइट को छत्तीस हज़ार पाँच सौ बाय एक सौ सत्तर किलोमीटर के एक रफ ऑर्बिट में पहुंचाया था और इस ऑर्बिट में इंसर्ट करने के बाद इस लैब यानी लिक्विड एपोजी मोटर का उपयोग करके अब हम छत्तीस हज़ार बाय छत्तीस हज़ार यानी जियोसिंक्रोनस ऑर्बिट में पहुंच चुके हैं, जो एक सर्कुलर ऑर्बिट होता है। इस ऑर्बिट में हम अब पहुंच चुके हैं। लेकिन, लेकिन इस सैटेलाइट को इन ऑर्बिट टेस्टिंग मतलब वो जगह जहां से वो उसके सारे सर्विसेज चालू करेगा, उस जगह पर आने के लिए अभी भी काफ़ी टाइम है, क्योंकि वो जगह पर 28 फरवरी 2024 को आने वाला है।
मतलब अगर आपको पता होगा जियो सिंक्रोनस ऑर्बिट के बारे में थोड़ा बहुत, तो आपको आइडिया होगी दोस्तों कि जियो सिंक्रोनस ऑर्बिट जो है, ये ऑर्बिट पर हमें अलग-अलग सैटेलाइट्स ऐसे फिक्स करने होते हैं अलग-अलग लैटिट्यूड्स तथा लॉन्जिट्यूड्स पर। हालांकि लैटिट्यूड और लॉन्जिट्यूड space में कुछ काम का नहीं होता, वहाँ एक्सिस पर सारा खेल है, लेकिन आपको समझने के लिए मैंने लॉन्जिट्यूड और लैटिट्यूड का एग्जाम्पल दिया, क्योंकि जियोसिंक्रोनस ऑर्बिट में अलग-अलग देशों के अलग-अलग सैटेलाइट्स भी हैं जो अलग-अलग देश खुद पर, तो कुछ इसी प्रकार इसरो का मतलब भारत का INSAT 3DS satellite भी भारत के ऊपर फोकस्ड रहने वाला है और ये फोकस 28 फरवरी 2024 को किया जाएगा। प्रॉबेबली अभी ये जो सैटेलाइट है ये जियोसिंक्रोनस ऑर्बिट में है, लेकिन उस जगह पर नहीं है जहाँ पर ये होना चाहिए, मतलब जहाँ से ये भारत को देख सकता है, या उस जगह पर नहीं है जहाँ इसको फिक्स करना है या उसको माउंट करना है। एनीवेज दोस्तों, होप, uh, हम ऐसे उम्मीद करते हैं कि आगे आने वाले कुछ देखते हैं अब आगे क्या होगा। इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे किसी और एक वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।